हेलो स्टूडेंट्स, देखो लास्ट लेक्चर में अपन ने डिस्कस करा था ए ए एस कॉन्ग्रुएंसी को प्रूव करना। अच्छा sorry A S A, A S नहीं था ना, ए एस ए को प्रूव करा था। हाँ, ए एस ए को प्रूव करा था। उसमें क्या था, दो एंगल इक्वल होना चाहिए, इंक्लूडेड साइड इक्वल होनी चाहिए। एक अपन ने सबसे पहले एस ए एस को देखा था, तो कल तो अपन ए एस ए का ही प्रूफ कर पाए थे। क्लियर? हाँ, चलो आगे अपन क्या कर रहे हैं, अपन आ, आज मैं ए एस का प्रूफ बता दूंगा और ट्रिपल एस का छोड़ देते, एक बार स्किप कर देते, आर एच एस का बता देता हूँ। दो ये प्रूफ मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। चलो अगला है डियर ए एस ए। क्लियर? ये तो बड़ा आसान प्रूफ है, है ना, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं आएगी आपको। लगेगा सर ये करवा क्यों रहे हो आप, ऐसा फील होने लग जाएगा आपको, ठीक है। दो ट्राइंगल के लिए, ठीक है। पहले देखो ए एस ए का मीनिंग समझते थे। ए एस ए का मतलब क्या है dear, angle side angle. Suppose A B C triangle है, डी ई एफ है, क्लियर। इन दोनों ट्राइंगल को कॉन्ग्रुएंट कब बोलूँगा सर, ए एस ए, हाँ दो एंगल इक्वल, अच्छा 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 ए ए एस है, sorry A A S, A A S, A A clear आस, ठीक है। ए एस का प्रूफ देखते हैं, ठीक है। देखो एक तो एंगल, दो एंगल इक्वल है, साइड इक्वल है, ठीक है। सपोज देखो बेटा एक्स, ये वाई है और एक साइड ये है, ठीक है। यहाँ पे सपोज डियर ये एक्स है, ये वाई है, ये साइड, ठीक है। तो देखो डियर इसमें ये होना चाहिए दो, सॉरी हम्म हाँ इसमें ये रहना चाहिए। जैसे देखो यहाँ पे पहला देखो दो एंगल, देन उसके बाद ये साइड है, क्लियर, ठीक है। दो एंगल उसके बाद ये साइड। तो देखो यहाँ के, यहाँ पे साइड वाई के पास वाली, तो यहाँ पे भी वाई के पास होनी चाहिए, क्लियर। पहली बात तो ये है, क्लियर। वाई के पास है तो यहाँ पे भी वाई। सपोज आप लगाओगे इस पे मार्क कर दो इधर, फिर बोलो सर ए एस से होगा क्या, नहीं, ये नहीं होगा, ठीक है। हाँ सपोज यहाँ पे ये एक्स के पास हो तो इधर भी ये वाली साइड इक्वल होनी चाहिए, मतलब दो एंगल और साइड तो होनी चाहिए, बट जिस एंगल के पास वाली यहाँ साइड है वो, वो का सेम सेम एंगल के पास वाली साइड होनी चाहिए, ठीक है। तो ये अपना by A S A congruence A S A हो जाएगा प्रूफ, ठीक है।
चलो अब देखो ए एस ए एस से प्रूव करने बैठा तो कौन कौन सा triangle, triangle A B C is congruent to triangle, A B C, A यानी अननोन वाला, अननोन वाला यहाँ पे कौन है, D, A B C, B X वाला यहाँ पे एक्स वाला कौन है, एफ, और ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए। क्लियर। तो बचे हुए रिमेनिंग पार्ट भी सी पी टी सी टी से इजीली आप प्रूव कर सकते हो। क्लियर। अब मैं इसका सपोज प्रूफ देखने जाऊँ, ठीक है, ये तो मैंने स्टेटमेंट बोला था, प्रूफ गलत लिख लिया, ठीक है, इसको हटा देता हूँ प्रूफ को, ये ऐसे रूल लिख लेता हूँ। ठीक है, ये ऐसे रूल लिख लिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हो, मतलब प्रूफ देखते हैं क्वेश्चन क्या, एक ये ट्रायंगल एक ये ट्रायंगल, ठीक है, इन दोनों को अपने को ए एस ए से प्रूव करना है। क्लियर, ए बी सी ले लिया, डी ई एफ ले लिया। क्लियर, देखो ये सपोज एक्स है, ये आपका वाई है, ये डबल टिक है, ये आपका एक्स है, सपोज वही सेम ही ले लेता हूँ, है ना, समझने के लिए थोड़ी सी आसानी रहेगी, वाई ये डबल टिक। ठीक है, अब मेरे को बताओ in triangle A B C, in triangle A B C, A B C में देखो एंगल सम प्रॉपर्टी लगा सकते हैं अपन, तो देखो क्या होगा, x plus Y plus angle B equal to one eighty degree. तो देखो एंगल बी इक्वल टू कितना हो गया, one eighty minus X plus Y, clear, one eighty minus X plus Y. Similarly आप लगा सकते हो in triangle D E F, D E F में भी कर सकते हो, बट यहाँ पे कौन रहेगा, एंगल ई, तो x plus Y plus angle E equal to one eighty और एंगल ई आपका आ जाएगा one eighty minus X plus Y. ठीक है, ये हो जाएगा one eighty minus X plus Y. ठीक है, तो बड़ा सिंपल सा हो गया ये। ठीक है, अब देखो ये और ये इक्वल हो गया, मतलब एंगल बी इक्वल टू क्या हो गया, एंगल ई इक्वल टू, ये हो गया one eighty minus X plus Y. इसको मैं कुछ मान लेता हूँ, अल्फा बोल देता हूँ, क्या बोल देता हूँ, अल्फा, मतलब ये भी अल्फा है और ये भी अल्फा है। क्लियर। अब दोनों ट्राइंगल लेता हूँ, ट्राइंगल ए बी सी, हाँ इसको कॉपी कर दूँ क्या, हम्म, Triangle A B C and triangle D E F, clear, दोनों में लेता हूँ, ठीक है। अब देखो इसमें देखो एंगल बी है ना, वो एंगल ई से इक्वल है। कैसा आया? एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। या फिर ये लिख सकते हो, इसको इक्वेशन वन बोल सकते हो, बाय इक्वेशन वन ऐसा बोल सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये तो अपन ने इक्वल करा है, ठीक है। और बाकी क्या था बेटा, angle A equal, sorry angle C equal to angle F है, ये क्या है आपको गिवन, ये इसने गिवन करा है, मतलब जो इसने इक्वल, यहाँ पे गिवन में क्या बोलूँगा, सपोज यहाँ पे लिखना चाहो गिवन, तो गिवन ये था dear, angle A equal to angle D, angle C equal to angle F and B C equal to E F, clear, ये आपका था, क्लियर। तो अगला क्या है dear, B C equal to E F. अब देखो ये दो एंगल इक्वल है, इंक्लूडेड साइड इक्वल है, तो अब ये कौन सी कॉन्ग्रुएंसी लग गई आपकी, by A S A, sorry A S A congruency. A S A congruency है, triangle A B C is congruent to triangle D E F, clear. A B C D E F के कॉन्ग्रुएंट हो गया। अपने को यही प्रूव करना था, है ना, अपने को यही प्रूव करना था कि कौन सा ट्राइंगल, मतलब ये दोनों ट्राइंगल एक दूसरे के क्या होने चाहिए, कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना था, ठीक है। तो वो अपने बड़ा आसानी से कॉन्ग्रुएंसी का रूल लगाया, बट यहाँ पे कौन सी कॉन्ग्रुएंसी लगाई अपन ने, ए एस ए कॉन्ग्रुएंसी लगाई, और उससे अपन ने क्या कर दिया, इसको प्रूव कर दिया। क्लियर। चलो अगला नेक्स्ट आता है dear R H S rule. देखो आर एच एस रूल सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात है कि ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल के लिए होता है। किसके लिए? For right angle triangle. आपका जो भी राइट एंगल ट्रायंगल रहेगा ना उसमें ये लगेगा। अब आर एच एस क्या बोलता है, आर एच एस ये बोलता है कि आपके पास दो राइट एंगल ट्रायंगल, एक ये एक ये, क्लियर, ठीक है।
ये दो राइट एंगल ट्राइंगल है। सपोज आपका A B C, sorry C यहाँ है, C D E F. R H S में बोला जाता है कि एक राइट एंगल होना चाहिए, तो देखो ये राइट एंगल है दोनों में, क्लियर, ठीक है, एक राइट एंगल होना चाहिए, एक हाइपोटेनियस इक्वल होनी चाहिए। तो हाइपोटेनियस क्या होती है, बिगेस्ट साइड, तो ये हाइपोटेनियस इक्वल है, क्लियर। उसके बाद कोई भी साइड, दो साइड बची हुई थी, इसमें देखो परपेंडिकुलर और बेस होता है, किसको परपेंडिकुलर बेस बोलते हैं वो अपन ट्रिग्नोमेट्रिक चैप्टर में पढ़ते हैं टेंथ क्लास में। अभी ये समझ लो ये दोनों साइड्स होती है बची। अब बोलता है बची हुई साइड्स में से कोई भी इक्वल हो जाए हमें कोई परेशानी नहीं है, क्लियर। तो सपोज ये जैसे ये वाली लाइन लेता हूँ, ये इसके इक्वल हो गई, ठीक है, तो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए by R H S, by R H S congruent हो गए। ध्यान रखना, बहुत से बच्चे डाउट ये रहता है कि सर आर एच एस तो, अ, एस ए एस जैसे ये नहीं, ठीक है। यहाँ पे देखो दो साइड और एक एंगल इक्वल तो है, बट इंक्लूडेड एंगल इक्वल नहीं है। एस ए एस में क्या होता है आपका, दोनों का इंक्लूडेड एंगल इक्वल होना जरूरी है, क्लियर। तो देखो R H S, R H S में आप निकाल देते हैं, क्लियर। आर एच एस को इसको देखो प्रूव करना हो तो अपन, अ, प्रूव किया, सॉरी इसके पहले तो मैं लिख लेता हूँ triangle A B C is congruent to triangle A. A देखो दोनों साइड जहां मीट कर रही वो पॉइंट है, यहाँ पे दोनों साइड कहाँ पे मीट कर रही, एफ पे, ठीक है। बी, बी 90 पे, यहाँ 90 पे, ई और डी। मतलब देखो आपको सोचने की जरूरत नहीं, आप तो यहाँ पे क्या हो मंद बुद्धि की तरह दिमाग लगाओ। मतलब मंद बुद्धि कैसे बोलता हूँ, मतलब कि अपने को गवारो टाइप दिमाग लगाना है कि मतलब गवारो टाइप मतलब अपने को ज़्यादा नॉलेज नहीं है कहने का मतलब उस चीज़ का, बट सिंपल सा अपने को क्या एक, अ, फंडा सिंपल सा ये लगाना है कि देखो ये दोनों यहाँ मीट कर रही, ये दोनों यहाँ मीट कर रही, सिंपल सा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अपने को चलना है, आप जैसे चलना है चलो, जैसे पगडंडी होती है ना, पगडंडी में चलना, तो उसी सेम वे में जैसे आगे वाला चल रहा है, है ना, भेड़ चाल वाली बात होगी, आगे वाला चल रहा है वैसे वैसे अपने को चलना है। तो पहले इसमें रोटेट कर दो। अब आप कैसे भी सोच सकते हो, सपोज इसको देखो डी सबसे लास्ट में, यहाँ पे देखो सी सबसे लास्ट में आ रहा है, तो आप ऐसा बोल सकते हो, अ, जो यहाँ से निकल के ये जा रही है वो सी के इक्वेट हो गई, ठीक है। तो वैसा आप जैसे सोचो वैसा सोच सकते हो, सिंपल सी बात है, ठीक है। बट देखो मैंने यहाँ पे दिमाग लगाया कि ये दोनों मीट कर रही है ए पे, तो ये दोनों मीट एफ पे कर रही है, तो ऐसे कुछ भी आप दिमाग लगा सकते हो, क्लियर। चलो आगे बताता हूँ प्रूफ। प्रूफ इसका बड़ा आसान है, ठीक है। जैसे ये दो ट्रायंगल दे रखा है, एक ये ठीक है, दो ट्राइंगल दे रखे मेरे को, A B C D E F, clear. ये साइड इसके इक्वल है और ये हाइपोटेनियस इक्वल है, ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, ठीक है। इसको सपोज मैं x मान लेता हूँ, इसको y मान लेता हूँ, तो ये x होगी, ये y होगी, क्लियर। अब यहाँ पे गिवन क्या क्या है, A B C and, and triangle D F are right angle triangle, clear. चलो एंड इसमें क्या गिवन है, गिवन को यार यहाँ पे लिख लेना, इसको ऊपर ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे और क्या गिवन है वो भी लिख लेता हूँ, A C equal to D F and A B equal to E F, ठीक है। देन आपका angle B equal to angle E equal to 90 degree, clear, ठीक है। अब देखो पहले वाले ट्राइंगल ए बी सी में अपन ट्राइंगल ए बी सी देखते by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem से अपन ऐसा लिख सकते हैं क्या dear, A C square equal to A B square plus B C square, ठीक है। तो यहाँ से डियर बी सी स्क्वायर आएगा, देखो ए सी स्क्वायर, ए सी की वैल्यू कितनी है x, x square minus A B की वैल्यू वाई यानी वाई स्क्वायर, ये आएगा। Similarly in triangle D E F, D E F triangle में देख लो, सेम सेम आप करोगे ना डियर, तो आपका जो डी ई आएगा है ना, डी एफ का स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, डी ई का स्क्वायर, डी ई का स्क्वायर प्लस ई एफ का स्क्वायर, क्लियर। तो आपका यहाँ से डी ई का स्क्वायर निकलेगा ना, वो होगा देखो डी एफ, डी एफ है x, x square minus Y square, ये दोनों है, क्लियर, ये दोनों आ जाएगा, ठीक है। अब देखो बी सी स्क्वायर क्या आ गया, डी एफ स्क्वायर के इक्वल हो गया, B C square equal to D square, मतलब B C equal to D E, clear. ये दोनों इक्वेट होगी, बी सी और डी ई की वैल्यू इक्वेट होगी बड़े आसानी से, क्लियर। अब देखो बी सी और डी ई इक्वल होगी, ठीक है। अब मैं वापस ये इसी को कॉपी कर देता हूँ एक बार, यहाँ पे ये हटाना तो मेरे को, नहीं तो आप सोचोगे सर प्रूफ, हम्म, इसको भी हटा देता हूँ।
ठीक, अब देखो B C equal to D F आया, मतलब बी सी और डी एफ की इक्वल वैल्यू आ गई। ठीक है, तो इसको मैं ऐसा बोल देता हूँ, ये और ये क्या आ गई इक्वल। अब देखो दोनों ट्राइंगल में देखो, इसको इक्वेशन वन दे देता हूँ मैं, clear. Triangle A B C and triangle D E F, clear. इसमें देखो angle B equal to angle E, एक तो ये हो गया, एक देखो डी इक्वल टू आ गया dear A B, so D equal to B C, B C, clear. तो देखो ये किससे निकला, बाय इक्वेशन वन से, इक्वेशन वन से ये रिजल्ट मिल गया बड़ा इजीली, क्लियर। ठीक है, सिमिलरली अगला देखूँगा तो हम्म, ए बी इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ पे, ए बी किसके इक्वल है, ई एफ के इक्वल। तो ये क्या था, ये भी गिवन था और ऊपर वाला भी क्या था, ये भी गिवन। अब देख लो बाय एस ए एस, क्लियर। देखो एस ए एस कॉन्ग्रुएंसी लग गई ना, ये दोनों साइड इक्वल है, बीच वाला एंगल इक्वल, दोनों साइड इक्वल, बीच वाला एंगल इक्वल, तो triangle A B C will be congruent to triangle A B C. ठीक है, ए क्या हुआ वापस देखो, डबल टिक और ट्रिपल टिक मिल रहा है, तो यहाँ पे कौन आएगा, एफ बी, बी नाइन्टी वाला, तो ई यहाँ पे, ठीक है, और वापस बचा डी, तो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए। तो मतलब देखो अपने को आर एच एस को किससे प्रूव कर ले, एस एस, मतलब पुराने वाले से यूज कर सकते हो। अब देखो ठीक है, ट्रिपल एस भी इससे ऊपर आता है, वैसे ट्रिपल एस का प्रूव अपन ने करा नहीं, बट सपोज ट्रिपल एस भी करते ना तो देखो ये तीनों ही साइड इक्वल होगी, तो ट्रिपल एस से भी इसको अपन कंप्लीटली इजीली सॉल्व कर लेते। क्लियर। If अपन ट्रिपल एस वाला फॉर्मूला यूज करना चाहते थे तो वो भी कर सकते थे। क्लियर, ठीक है, तो होप आपको ये थोड़ा सा पसंद आया होगा लेक्चर। ठीक है, तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में। उस लेक्चर में अपन ट्रिपल एस करेंगे, फिर अपन क्वेश्चन वाले हो सकता है क्वेश्चन भी स्टार्ट कर दे साथ साथ में, जो भी अलग अलग प्रूफ्स है या फिर जो भी रिजल्ट्स है उसको याद वगैरह रखना पड़ता है। ठीक है, तो वो भी अपन नेक्स्ट क्लास में देख लेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.